बेसिक नॉलेज की मैं बात कर रही हूं आप लोगों से आप इसी से समझ सकते हैं कि सिती कितनी गंदी है हमारे एजुकेशन सिस्टम की और प्रैक्टिकल नॉलेज और रीडिंग नॉलेज में कितना अंतर होता है हमें स्कूल में बुला करके कुछ भी पढ़ा दें चलो ठीक मेरे घर में बहुत मख्या लग रही थी गरμी कसमें बहुत मक्ही लग रही थी मैं एक्दम मैं फकी वज़े से लिटते हैं भी लें और फॉर्स क्लीनर जितने भी आते हैं सबसे यूज करके हम देख चुके थे मक्षी बैठा बंद नहीं हुई थी हर तरह के कैमिकल एक दिन मुझे बहुत गुसा आया और मैं अपनी मम्मी पर चलाते वह बोली कि जब तुम जान रही हो कि क्या कर सकते हैं तो प्रिर करती क्यो वह फॉर्स पे नहीं बैठ रही थी तो इतना बेसिक सा ग्यान हमें अच्छे से पता है कि नमक क्या काम करता है हमें अच्छे से पता है कि हल्दी क्या काम करता है हमें अच्छे से पता है कि नीमबू क्या काम करता है वह खाने वाली चीज है उस फॉर्स को आप चाट लोग तो मैं एक एक्जांपल बतारे हूं आप लोगों कि आप सोचो कि इतनी बेसिक नॉलेज का इतना बड़ा यूटिलाइजेशन है हमारे लाइफ में मक्ही उस फरस पे तीन दिनों तक नहीं बैठी एक दम नहीं बैठी लेकिन हम उसको यूज नहीं करते दिमाग नहीं लगात करके मेरे इतने भी नहीं थे बाल जो देख रहे हैं यह सब आयरवेट से आया है बचपन से नहीं था बहुत कम था और हमेशा ही उड़ भी जाता है बहुत आराम से मतलब एक महीने में में मेरा पुड़ा बाल साहबी हो जाएगा और फिर उग भी आएगा यहां देख लो कितने पैसे बनारें कितने पैसे बना रहे हैं गंजोक नाम पर किसी का बाल चला चाल दूबारा नहीं आतके एकशी तिती तरह से आयरवेड फ्री तो कैसे बनाना है घर के इलेक्ट्रिक के बोर्ड भी खराब हो जाते हैं तुमको इंजिनियर भूलाना पड़ेगा मतलब गलत है ना हमारा एजुकेशन सिस्टम दस्वी तक पढ़ा करके आईस बना रहे हो तुम आईस बन जाओगे दस्वी तक पढ़के और घर में इलेक्ट्रिक वाला एक बोर्टी करने नहीं आ रहा है घर में एक छोटा सा फ्रीज का दर्वाजा तूट जा तो वह बनाने नहीं आ रहा है और बात करते हैं कि पढ़ा रहे हैं काई को पढ़ाना ग्रेजुएट होकर के घूम रहे हैं बेकार है यह नहीं होना चाहिए था इस तरीके से